आप देख रहे हैं बीबीसी दुनिया, मैं हूं सारिका सिंह। अमेरिका में एक बार फिर गोलीबारी हुई है। एक शख्स ने सैन फ्रांसिस्को के दक्षिण में दो फार्म्स में सात लोगों को मार दिया है। 48 घंटे के भीतर अमेरिकी राज्य कैलिफोर्निया शूटिंग की इन दो घटनाओं का गवाह बना है। और यही वो नाटकीय घटनाक्रम था जब संदिग्ध व्यक्ति को पुलिस ने जमीन पर गिराकर गिरफ्तार किया था। ज़ाओ चुनली नाम का ये शख्स सड़सठ साल का है। उसके पास से ऑटोमेटिक गन मिली है जो हो सकता है कि हमले में इस्तेमाल हुई हो। माना जा रहा है कि हमले में मरने वाले लोग चीनी अमेरिकी फार्म वर्कर्स थे। और गोलीबारी में मारे गए सात में से चार लोग एक मशरूम फार्म में मिले। एक पीड़ित यहां मिला जो अस्पताल में भर्ती है और उनकी हालत नाजुक बनी हुई है। तीन और लोग पास के एक ट्रकिंग बिजनेस में मिले। स्कूल से निकल रहे कुछ बच्चों ने जो यहीं आसपास रहते हैं इस घटना को होते हुए देखा। और अमेरिकी राष्ट्रपति ने भी हमले की निंदा की है और कहा है कि मैं अमेरिकी संसद से गुजारिश करता हूं कि तुरंत कार्यवाही कीजिए और बंदूकों पर बैन लगाइए। वहीं आज हुई हिंसा पर स्थानीय अधिकारियों का कहना है कि यहां रहने वाले लोग इस घटना से सदमे में हैं।
This is a horrific event.
ये एक खौफनाक घटना है और किसी ने कभी ऐसा सोचा भी नहीं था कि ऐसा सैन मैटियो काउंटी में होगा। इस देश में gun violence बहुत खतरनाक स्तर पर पहुंच गया है और आज इसकी लपटें हमारे घर तक पहुंची हैं। हम टूट चुके हैं। हम तहे दिल से सुरक्षा बलों का शुक्रिया अदा करना चाहते हैं, पर इस देश में कई बंदूकें हैं और हमें वहां बदलाव लाना होगा। ये एक आधुनिक समुदाय के रहन सहन के अनुरूप नहीं है।
और कुछ ही दिन पहले कैलिफोर्निया के मॉनेटरी पार्क में लूनर न्यू ईयर के दौरान गोलीबारी की घटना हुई थी जिसमें 11 लोग मारे गए थे। वो जगह यहां से छह घंटे की दूरी पर है।
We just a couple of days ago had
दो तीन दिन पहले ही एक भयानक घटना घटी। मॉनिटरी पार्क के एक बॉल रूम डांस वेन्यू में, जो लॉस एंजलिस के पूर्व में है और जहां ज्यादातर एशियाई अमेरिकी लोग रहते हैं। अब उस हमले में मरने वालों की संख्या 11 हो गई है। हालांकि जब वो हमलावर दूसरी जगह पर गोलीबारी करने गया तो एक आदमी ने उस पर काबू पा लिया, जिससे वहां कई लोगों की जान बच गई। ये दो घटनाएं, जिनमें इत्तेफाकन दो एशियाई बंदूकधारी थे, कैलिफोर्निया में हुई, जहां गन कंट्रोल से जुड़े काफी कड़े कानून हैं।
country.
और ज्यादा जानकारी के साथ न्यूयॉर्क से हमारे साथ जुड़ रहे हैं सहयोगी सलीम रिजवी। आ, सलीम, आठ दिन के अंदर ये तीसरी घटना है और वहां के गवर्नर भी कह रहे हैं कि ट्रेजेडी अपॉन ट्रेजेडी हो क्या रहा है अमेरिका में?
देखिए, ये कैलिफोर्निया का मामला है तो दो दिन में करीब ये दूसरा वाक़या हुआ है। तो ये आसपास ही तकरीबन 40 मील के आसपास है। लेकिन एक जो मामला हुआ सैटरडे की वक्त वो एक डांस क्लब था, उसमें ज़ाहिर है कि वो 72 इयर्स के थे जो खुद भी मेंबर डांस क्लब के। उसके बाद अब जो हुआ ये मामला, ये फार्म हाउस पे हुआ है, उनकी भी उम्र कहा जा रहा है 67 इयर्स। तो ये एक बड़ी अजीब सी इसमें बात पुलिस कह रही है कि ये इस तरह के जो एज ग्रुप है, इसको पहले ज़्यादा नहीं देखा गया इस तरह का कि gun violence में इस तरह के शामिल हो। ज़ाहिर है कि कम्युनिटी बड़ा परेशान है और वो एशियन कम्युनिटी का हब माना जाता है, जिन्हें एशियन कम्युनिटी कहते हैं, जो चाइनीज़, कोरियन, वियतनामीज़ वगैरह मूल के होते हैं। तो वो जो मॉन्टरी पार्क है वहाँ पर, और अब ये जो मंडे को हुआ ये हाफ मून बे का इलाका, वो फार्म का इलाका है। कहा जाता है कि वो साहब जो थे चुनली ज़ाओ, वो वहाँ काम करते थे फार्म पे खुद। तो ये सब मामला जाहिर है कि पूरे गन जो रखने का मामला है, ये एक बहस शुरू होती है और जाहिर है कि लोगों में बड़ी चिंता है, घबराए हुए हैं लोग।
जी। हम्म। हम्म।
लेकिन मामला यही है कि अब जब गवर्नर भी इसमें कह रहे हैं कि भाई ट्रेजेडी अपॉन ट्रेजेडी, लेकिन इसके लिए क्या हो रहा है अभी ये साफ।
जी। मोटिव क्या हो सकता है हमलावर का, कुछ पता चला?
सॉरी, आप क्वेश्चन एक बार रिपीट।
मोटिव क्या हो सकता है हमलावर का, ये पता चला?
जी, पुलिस का कहना है कि मोटिव के बारे में कुछ नहीं पता है दोनों मामलों में, लेकिन यही कहा जा रहा है कि एक जो फार्म हाउस का मामला है उसमें डिसग्रंटल्ड वर्कर है, वो वहीं काम करते थे तो किसी से खफा थे, और जो पहले सैटरडे को मामला हुआ था डांस क्लब का, उसमें भी कहा जा रहा है कि वो कुछ आपसी उनकी फैमिली में कुछ प्रॉब्लम थी, वो ढूंढ रहे थे लोगों को, लेकिन फिर रैंडम।
जी। हम्म। बिल्कुल। शुक्रिया इस पूरी।